हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्या? ये तुमने बिल्कुल भी सही नहीं किया कंचन। मैंने तुमसे बेशुमार प्यार किया, जिसके बदले तुमने मुझे क्या दिया? धोखा?
ओ प्लीज़, अब ना ये सारा ड्रामा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब तुम सड़क पर आ गए हो तो अब ये तुम्हारा बंगला नहीं, मेरा बंगला है। तो अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और यहाँ से दफ़ा हो जाओ, अभी के अभी। दीपक एक अमीर आदमी होता है। उसे कंचन नामक एक खूबसूरत मॉडर्न लड़की से प्यार होता है। दोनों की शादी भी हो जाती है, लेकिन शादी के कुछ दिन बाद नशे की हालत में कंचन दीपक से प्रॉपर्टी के कागजों पर दस्तखत करवाती है, जिससे अब दीपक की सारी जायदाद सब कुछ कंचन का हो जाता है, जिसके बाद अब कंचन दीपक को उसी के आलीशान बंगले से धक्के मारकर बाहर निकालती है।
आ...
आइंदा फिर कभी मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना, क्योंकि ये अब कंचन कपूर का बंगला है और तुम्हारी यहाँ पर एंट्री बैंड है। दीपक अब यहाँ से वहाँ दर दर भटकने लगता है। वो बेचारा अनाथ था और अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा था। सारी संपत्ति तो कंचन ने लूट ली थी। दीपक एक कंस्ट्रक्शन साइट पर मजदूरी करने लगता है। तभी मजदूरी का माल ढोते समय उसे देखकर दो आदमी बोलते हैं।
अरे भाई, तुम ही हो ना वो जो पिछले साल बिजनेसमैन ऑफ़ द ईयर का अवार्ड जीते थे। और आज आज तुम यहाँ हम गरीबों के बीच मजदूरी कर रहे हो।
अरे ऐसा भी क्या हो गया जो तुम्हारे इतने बुरे दिन आ गए?
दीपक को बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारता। वो एक किराए के मकान में रहने लगता है और वो धीरे धीरे अपने जीवन में आगे बढ़ने लगता है। एक दिन उसकी मुलाकात चांदनी नाम की एक लड़की से होती है, जो शहर से गाँव में अपने बूढ़े नाना जी के पास आई होती है। वो मॉडर्न तो होती है, लेकिन फिर भी गरीब और साधारण किस्म की ही होती है। दोनों को धीरे धीरे एक दूसरे से प्यार होने लगता है और फिर दोनों शादी कर लेते हैं। दीपक और चांदनी दोनों एक नदी किनारे जाकर खाना खाते हैं। वहाँ पर दीपक ने सजावट की होती है।
धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना, तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना। I love you Chandni.
I love you too Deepak.
Chandni, मैं तुम्हें अब वो सारी खुशियाँ तो नहीं दे सकता, लेकिन इस सिंपल सी डिनर डेट में भी मेरा दुनिया भर का प्यार छुपा है तुम्हारे लिए।
It's okay दीपक, तुम्हारे साथ जो तुम्हारी पहली बीवी ने किया वो बहुत गलत किया, लेकिन अब अब तुम सिर्फ़ खुश रहो, क्योंकि तुम खुशियाँ डिजर्व करते हो।
दीपक और चांदनी प्यार भरा समय बिताते हैं। वहीं दूसरी ओर कंचन बंगले में रहकर ऐशो आराम की ज़िंदगी बिता रही होती है। एक दिन कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करते समय दीपक के पैर पर कई सारी ईंट एक साथ गिर जाती हैं, जिस कारण उसके पैरों से बहुत खून बहने लगता है।
आ!
सभी लोग उसके पास इकट्ठा हो जाते हैं और उसे तुरंत अस्पताल ले जाया जाता है। उसका पैर बुरी तरह से फ्रैक्चर हो जाता है और अब वो घर पर ही आराम करने लगता है। चिंता मत करो दीपक, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
कैसे चांदनी? कैसे ठीक हो जाएगा सब कुछ? अब मैं घर पर ही हूँ। ऐसे घर कैसे चलेगा?
उसकी चिंता तुम मत करो दीपक, मैंने तय कर लिया है मैं रोटी, दाल और सब्ज़ी बेचकर पैसे कमाऊँगी। शहरी हूँ, लेकिन अब शहर का टेस्ट गाँव में लाऊँगी, अपना ठेला लगाकर। हम्म?
नहीं चांदनी, प्लीज़ ऐसा मत करो। नाना जी क्या कहेंगे? क्या सोचेंगे मेरे बारे में? प्लीज़ तुम ऐसा मत करो। मैं मैं देख लूँगा, लेकिन तुम मेरी बीवी हो, तुम तुम काम मत करो।
ये क्या बात हुई भला? जब एक पति अपनी बीवी को कमाकर संभाल सकता है तो फिर एक बीवी अपने पति को क्यों नहीं संभाल सकती भला? हाँ? और तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ है ये सब तुमने जानबूझकर थोड़ी ना किया है दीपक। टेंशन मत लो, नाना जी कुछ नहीं कहेंगे, उल्टा वो खुश हो जाएँगे मुझे काम करता हुआ देख के। चांदनी अगले दिन से चौक पर ठेला लगाकर रोटी, सब्ज़ी और दाल चावल बेचने लगती है। एक दो दिन में ही उसके ठेले पर ग्राहकों की भीड़ जम जाती है और सभी को उसके हाथ का बना खाना बहुत पसंद भी आता है। वाह, अति उत्तम, बहुत ही अच्छा खाना बनाती हो तुम।
अरे भाई, मुझे भी बहुत अच्छा लगा आपका खाना। जी करता है ये दाल और पीते ही जाऊँ, पीते ही जाऊँ। सच में ये घी वाली दाल बहुत स्वादिष्ट है। वाह, और ये जीरा राइस भी।
धन्यवाद बहन जी, धन्यवाद भाई साहब। चांदनी के ठेले पर अब दिन ब दिन ग्राहकों का आना जाना बढ़ जाता है, जिस कारण लोग पूरे रास्ते को ब्लॉक कर देते हैं। एक दिन सरपंच के आदमी आकर चांदनी से कहते हैं,
ओ मैडम जी, तुम्हारे ठेले के कारण पूरी चौक भर जाती है। या तो अपने ठेले को दो दिन में यहाँ से हटाओ, या फिर एक ढाबा बना लो जिसमें तुम्हारे सारे ग्राहक चैन से बैठकर खाना खा सकें। यूँ रास्ते पर खड़े होकर रास्ता ना ब्लॉक करें।
माफ कीजिएगा भाई साहब, मैं इस बात को ध्यान में रखूँगी। दो दिनों के बाद से आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा।
ठीक है।
चांदनी अब चिंता में पड़ जाती है। वो ये बात अपने नाना जी और दीपक को भी बताती है। तभी
मुझे माफ कर दो चांदनी, मेरे इस फ्रैक्चर्ड पैर की वजह से तुम्हें यह सब झेलना पड़ रहा है, वरना तुम्हें इतना काम करने की कोई नौबत ही नहीं आती।
फिर वही बात, दीपक तुम क्यों बार बार खुद को कोस रहे हो? इट्स ओके प्लीज़, खुद को कोसना बंद करो। तुम ये सब जानबूझकर नहीं कर रहे हो।
अरे चांदनी बिटिया, मेरे पास एक सुझाव है। अब हमारे पास कोई मकान तो है नहीं जिसमें हम ढाबा खोल सकें। हाँ, तुम मेरे दोस्त जयंती लाल की खेत के बांस की लकड़ियों को तोड़कर एक बांस का ढाबा बना लो। बांस का ढाबा? ये कैसे मुमकिन है नाना जी? अरे मुमकिन है बेटा, कुछ दिन पहले ही मैं एक अखबार में देख रहा था, किसी गांव में एक परिवार ने बांस का घर बनाया था।
हाँ नाना जी, मैं जानती हूँ, ये एक बहुत ही बढ़िया सुझाव है। बांस के ढाबे से ढाबे में शुद्ध हवा और ठंडक बनी रहेगी और वो दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। चांदनी जयंती लाल के खेत से बांस की लकड़ियां तोड़कर लाती है और वो और दो मिस्त्रियों की मदद से एक बांस का ढाबा तैयार करते हैं और उस ढाबे में सभी ग्राहक बैठकर सुकून से खाना खाते हैं। पूरे गांव में चांदनी का बांस का ढाबा एक आकर्षण बन जाता है। वहां दूसरी ओर बंगले में चोरी होती है और कंचन का दीपक से लूटा हुआ सारा धन भी चोरी हो जाता है। वो बुरी तरह कंगाल हो जाती है। जब उसे अपनी सौतन के बांस के ढाबे के बारे में पता चलता है तभी वो गुस्से से आग बबूला हो जाती है। अच्छा, तो उस दीपक ने दूसरी शादी कर ली है और तो और उसकी बीवी का बांस का ढाबा पूरे गांव में फेमस भी हो गया है। लेकिन मेरे होते हुए मैं उन्हें खुश नहीं देख सकती, मैं उन्हें बर्बाद कर दूंगी। कंचन चांदनी के ढाबे पर बॉम्ब प्लांट करने आ जाती है। तभी वो चांदनी को देखकर स्तब्ध रह जाती है और उसकी आंखें भर आती हैं। चांदनी, ये ये मेरी बचपन की दोस्त है। इसका मतलब इसकी शादी दीपक से हुई है। हम दोनों साथ में खेले हैं, साथ में बड़े हुए हैं। नहीं, मैं अपनी सहेली का घर नहीं तोड़ूंगी। ये गुनाह मैं नहीं करूंगी। कंचन पीछे हो जाती है। तभी उसे वहां पर भगवान जी नजर आते हैं।
बुराई में कुछ भी नहीं रखा है बेटा। अगर तुम दूसरों को खुश रखोगी तभी ही खुद भी खुश रह पाओगी। इसलिए बुरा काम करना छोड़ दो, फिर देखना तुम्हारे जीवन में सिर्फ अच्छाई ही होगी।
इतना कहकर भगवान जी अदृश्य हो जाते हैं। कंचन को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। वो दीपक को उसका बंगला वापस दे देती है और शहर चली जाती है। वो वहां जाने के बाद अच्छे कर्म करती है और ईमानदारी से खुद कमाकर अपना जीवन यापन करती है। वहीं दीपक भी फिर से अपना काम शुरू करता है और थोड़े सालों बाद वो फिर एक बिजनेसमैन बन जाता है। चांदनी भी खूब तरक्की करती है और वो कई शहरों में अपने रेस्टोरेंट खोलती है।
मुंबई शहर में विक्रम नामक एक शेफ एक बड़े से रेस्टोरेंट में शेफ का काम करता था। वो बहुत ही स्वादिष्ट खाना बनाया करता, जिसे लोग चटखारे लेते हुए खाया करते। वो अपने स्टाफ के बाकी लोगों की भी मदद करता। उसका बॉस राजनाथ भी उसके काम से बहुत खुश होता।
विक्रम, तुम्हारे हाथों में सच में जादू है। जो कोई भी रेस्टोरेंट में खाना खाने आता है, वो बस तुम्हारे हाथों से बनाई गई डिशेस की तारीफ़ करता है। <laughs> थैंक यू एक अच्छे और वफादार शेफ होने के लिए। सर, यह रेस्टोरेंट हमारा परिवार है और हर ग्राहक एक मेहमान। तो फिर स्वाद और खाने में कोई आनाकानी कैसे आने दूँ? मैं ऐसे ही स्वादिष्ट खाना बनाते रहूँगा और रेस्टोरेंट को फ़ायदा दिलाता रहूँगा। यह मेरा आपसे वादा है।
रेस्टोरेंट अच्छी तरह चल रहा होता है, लेकिन एक दिन राजनाथ का देहांत हो जाता है, जिसके बाद उसका लालची बेटा रेस्टोरेंट को एक बड़े आदमी को बेच देता है, जिसके चलते सभी स्टाफ मेंबर्स की नौकरी छूट जाती है और साथ ही विक्रम के लिए भी समस्या खड़ी हो जाती है।
कम से कम बताकर तो निकालना चाहिए था हमें नौकरी से। यूँ बिना बताए आखिरी मिनट पर बताया। अब मैं क्या करूँगा? मेरे कंधों पर तो मेरी बीवी देवयानी और छोटे बेटे मनु की भी ज़िम्मेदारी है। मुंबई जैसे शहर में बिना नौकरी का कैसे गुजारा होगा हमारा?
विक्रम बहुत चिंताग्रस्त हो जाता है। वो घर जाकर सारी बात अपनी बीवी देवयानी को बताता है। हे भगवान, मन्नू की फ़ीस भरनी है, बनिए की दुकान का पिछले दो महीनों का हिसाब चुकाना है, बिजली का बिल, आपकी दवाइयाँ, इतने सारे खर्चे हैं, सब कुछ कैसे होगा? मुझे तो बहुत चिंता सता रही है मन्नू के पापा।
चिंता मत करो देवयानी, मैं कल सुबह ही शहर में नौकरी ढूँढने जाता हूँ। कोई ना कोई नौकरी तो मिल ही जाएगी।
विक्रम अगली सुबह नौकरी ढूँढने निकल पड़ता है, लेकिन सुबह से रात तक नौकरी की तलाश करने के बाद भी विक्रम को कहीं पर भी नौकरी नहीं मिलती। वो निराश होकर घर पर लौटता है और मंदिर से खाना लेकर आता है।
ये लो देवयानी, घर पर कुछ खाने को नहीं था, इसलिए आते समय मंदिर से ये खाना लेते आया हूँ।
क्या हुआ मन्नू के पापा? आपको आपको नौकरी नहीं मिली? बोलिए ना।
नहीं देवयानी, मैंने हर जगह ढूंढी, बहुत इंटरव्यूज़ दिए, उसके बाद भी नहीं मिली। अब कल और थोड़ी जगहों पर जाऊँगा, भगवान की कृपा रही तो नौकरी मिल ही जाएगी।
हाँ पापा, आपको नौकरी मिलकर ही रहेगी, देखना आप।
हाँ मन्नू बेटा।
विक्रम लगातार पाँच दिन तक यूँ ही रोजाना सुबह से रात तक पूरे शहर में नौकरी ढूंढते रहता, लेकिन उसे कहीं भी नौकरी नहीं मिलती और थक हार कर वो गाँव जाने का फैसला ले लेता है।
गांव? लेकिन मन्नू का स्कूल?
देवयानी, मैं भी नहीं चाहता कि मेरे कारण मनु को परेशानी हो, लेकिन अब हमारे हालात ही इतने बिगड़ चुके हैं तो उसमें मैं क्या करूं? गांव में भी एक अच्छा स्कूल है, मनु वहां पर पढ़ लेगा। मैंने ताई जी और ताऊ जी को बोल दिया है कि हम आ रहे हैं वहां।
विक्रम जब 20 साल का था तभी उसके माता पिता उसे इस दुनिया से छोड़कर चले गए थे, जिसके बाद वो शहर आ गया और अकेले ही अपने दम पर सब कुछ किया। गांव में उसके ताऊजी हसमुख और ताई जी यामिनी रहते थे। हसमुख की बांस की खेती थी और गांव में उसका बांस का व्यापार था। जब हसमुख और यामिनी विक्रम के गांव आने की वजह जानते हैं तभी वो दोनों भी चिंतित हो जाते हैं।
अरे विक्रम बेटा, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं हूं ना, मैं तुम्हें कुछ पैसे देता हूं। तुम जाओ जाकर बाजार में अपना ढाबा खोलो और पैसे कमाओ।
हाँ विक्रम बेटा, तुम्हारे ताऊ जी एकदम सही कह रहे हैं। ये बहुत ही बढ़िया सुझाव है। तुम इतना अच्छा खाना बनाते हो तो तुम्हारे ढाबे के खाने को गांव वाले पक्का पसंद करेंगे, देखना। हसमुख विक्रम को कुछ पैसे देता है, तभी विक्रम उन पैसों को लेने से इनकार कर देता है।
नहीं ताऊ जी, मैं इन पैसों को नहीं ले सकता। ताऊ जी, मैं खुद पहले गांव में नौकरी या पैसे कमाने का कोई दूसरा साधन देखना चाहता हूँ। क्या पता जो नौकरी शहर में नहीं मिली वो गांव में ही मिल जाए। लेकिन विक्रम बेटा। ताऊ जी रहने दीजिए ना, वक्त आने पर अगर जरूरत पड़ी तो मैं आपसे ही पैसे लूंगा। ठीक है? ठीक है बेटा, जैसा तुझे सही लगे। चलिए आज मैं कुछ बढ़िया सा पकाता हूँ, फिर हम सब मिलकर एक साथ खाना खाएंगे। कल सुबह मनु का गांव के स्कूल में एडमिशन भी कराना है।
विक्रम सबके लिए कढ़ाई पनीर बनाता है। अरे वाह विक्रम बेटा, तुम्हारे हाथ का कढ़ाई पनीर तो बहुत ही कमाल का है, मजा ही आ गया खाकर।
धन्यवाद ताई जी। अरे सच में कसूरी मेथी की खुशबू, ओहो, और उसका स्वाद।
और साथ ही इतने यम्मी यम्मी पनीर के स्लाइसेस। I love पापा के हाथ के कढ़ाई पनीर।
<laughs> थैंक यू मेरा छोटू शेर।
विक्रम अगले दिन मन्नू के गांव के स्कूल में एडमिशन कराता है और उसके बाद गांव में नौकरी ढूंढने जाता है, लेकिन अफसोस उस गांव में भी कहीं कोई नौकरी नहीं मिलती। वो सारी हिम्मत हार चुका था और सारी उम्मीदें छोड़ चुका था। तभी देवयानी के दिमाग में एक सुझाव आता है। ताऊ जी, क्या आप हमें थोड़े बांस की वो लकड़ियां दे सकते हैं क्या? मेरे पास एक शानदार सुझाव है जिसके लिए कहीं नौकरी पर जाने की भी ज़रूरत नहीं है और बिना पैसे के ये तैयार भी हो जाएगा।
तुम तुम किसकी बात कर रही हो देवयानी?
मन्नू के पापा, मैंने सोचा है कि क्यों ना हम एक बांस का ढाबा खोलें।
बांस का ढाबा?
बांस का ढाबा?
हाँ जी, अगर अब हम ऐसे ढाबे को बनाएंगे तो न जाने कितने पैसे लग जाएंगे। उससे अच्छा एक बांस का ढाबा बनाते हैं, बांस की लकड़ियों से बना हुआ बहुत सुंदर लगेगा।
सुझाव तो अच्छा है देवयानी, लेकिन क्या ये सच में मुमकिन हो पाएगा?
जी हाँ, अगर हम सबने साथ मिलकर काम किया ना तो सब कुछ मुमकिन हो सकता है। विक्रम, देवयानी, हसमुख और यामिनी चारों मिलकर बांस के ढाबे को बनाने में लग जाते हैं। दो दिनों की कड़ी मेहनत के बाद विक्रम का बांस का ढाबा तैयार हो जाता है और वो देखने में काफी सुंदर भी लग रहा होता है।
देवयानी, तुम्हारा सुझाव तो सच में बेहतरीन और शानदार निकला। हमारा बांस का ढाबा एकदम अनोखा, अलबेला और जबरदस्त लग रहा है।
चलो विक्रम बेटा, ये नारियल फोड़कर ढाबे की आरती करो और चूल्हे पर तिलक करके माँ अन्नपूर्णा की प्रार्थना करो और तब जाकर अपने काम की शुरुआत करना। ये लो, ये नजर बट्टू है, मैंने अपने हाथों से बनाया है, इसे ढाबे के बाहर लगा दो।
जी ताई जी, धन्यवाद।
विक्रम नारियल फोड़कर और तिलक आरती करके ढाबे का काम शुरू करता है और नजर बट्टू को ढाबे के बाहर लगा देता है। थोड़ी ही देर में बांस का आकर्षण और स्वादिष्ट खाने की खुशबू गांव वाले को विक्रम के बांस के ढाबे की ओर खींच ही लाती है।
अरे बोले तो एकदम धमाल कर दिया तुमने तो विक्रम बाबू, बहुत ही अच्छा खाना बनाया है। ये बैंगन का भरता और ये गाजर का हलवा, ओए होए होए होए, मस्त, एकदम मस्त। अरे मुझे तो ये फूली हुई पूरियां इतनी पसंद आई है कि मैं तो और दो प्लेट छोले पूरी ठूसने वाला हूँ। यहाँ इस बांस के ढाबे में आकर खाना खाना, हम्म, आहा, कितना सुकूनदायक लग रहा है ना। ऐसे लग रहा है कि हम किसी नैसर्गिक इलाके में या किसी झरने के पास पिकनिक मना रहे हैं। <laughs> जी भाई साहब, आपने सही कहा।
विक्रम अपने बांस के ढाबे के जरिए ढेरों पैसे कमाने लगता है और वो अपने परिवार को अब अकेला ही संभालने लगता है और ताऊजी और ताईजी को भी आराम देता है। इस तरह बांस के ढाबे के जरिए उसकी तरक्की होती है और उसका ढाबा कुछ ही दिनों में पूरे गांव में मशहूर हो जाता है। और एक वक्त पर जो विक्रम रेस्टोरेंट में खुद काम करता था, आगे जाकर उसी विक्रम के शहर में रेस्टोरेंट होते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।